हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं Korean Language की फील्ड में जॉब प्रॉस्पेक्ट के बारे में बात करने वाला हूँ कि Korean Language अगर आप सीख रहे हैं या आप सीखना चाहते हैं तो उसके बाद क्या क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, किस तरह की जॉब आपको मिल सकती हैं, किस फील्ड में मिल सकती हैं और एवरेज सैलरी कितनी है और कि उस तक वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको क्या एफर्ट करना पड़ेगा, कितना टाइम लगेगा, इन चीज़ों के बारे में एक बेसिक जनरल आइडिया मैं दूंगा। बिल्कुल एक कॉमन आंसर देना तो मुश्किल है क्योंकि जैसे एग्जांपल के लिए आप कंप्यूटर सीखने के बाद में कितने क्या जॉब ले सकते हैं, क्या पैसे कमा सकते हैं, तो उसका आंसर है कि आप सत्या नडेला बन सकते हैं, आप बिल गेट्स बन सकते हैं, आप मार्क जुकरबर्ग बन सकते हैं, या फिर आप हो सकता है कि इतने ख़राब हों उसमें कि आपको दस हज़ार रुपये की नौकरी भी नहीं मिले। तो उसका कोई जनरल एक आंसर तो नहीं है, बट एक एवरेज मैं बताने की कोशिश करूँगा इसमें। सो एवरेज जो कंप्यूटर Korean Language सीखने के बाद में जो जॉब के लाइक हो जाते हैं लोग, तो बेसिक जो सबसे कम की सैलरी एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो लगभग लगभग थर्टी थाउजेंड पर मंथ के आसपास ही है किसी भी लेवल में, चाहे आप कंपनीज में as a Korean language translator जाएं या फिर आपका कोई और भी फील्ड में आपका एक्सपर्टीज़ हो कि आप इंजीनियर हैं या फिर कॉमर्स ग्रेजुएट हैं या कुछ भी हैं आप, तो अगर आप बिल्कुल बेसिक में जाते हैं, कम से कम में सैलरी जो मिलती है वो इतनी तो है थर्टी थाउजेंड पर मंथ के आसपास में, वो बिल्कुल बिलो एवरेज में बता रहा हूँ। जो एक एवरेज है, जो अच्छे जो डिसेंट लोग हैं, जिनके डिसेंट Korean Language स्किल अच्छी है, जो अच्छा बोल पाते हैं, ठीक से कम्युनिकेट कर ले सकते हैं, कोरियन लोगों के साथ में बात कर सकते हैं, ट्रांसलेट वगैरह कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स को, तो उनका जो सैलरी का होगा पैकेज वो सात लाख आठ लाख तक का होगा ईयरली। और जो काफ़ी अच्छे लोग हैं उनका टेन से ऊपर होगा, वो पंद्रह लाख हो सकता है, बीस लाख हो सकता है, उससे ऊपर हो सकता है। So that is the general scenario in Korean language field. So वो तो जॉब मार्केट का हो गया सिनेरियो कॉर्पोरेट सेक्टर में। उसके अलावा बहुत सारे सेक्टर्स में जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। जैसे अगर आपको टूरिज्म सेक्टर में कि नहीं, कई लोगों के पास सोशल स्किल ज़्यादा है, लोगों से घुलना मिलना या नेटवर्किंग करना वो सब ज़्यादा पसंद है, तो टूरिज्म सेक्टर में काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। मैं कई सारे गाइड्स को जानता हूँ जो कि तीन लाख चार लाख पाँच लाख रुपए पर मंथ वो अर्न करते हैं एज ए टूरिस्ट गाइड, क्योंकि वो काफ़ी बड़े ग्रुप्स को हैंडल करते हैं कि पचास साठ लोगों का ग्रुप है या चालीस लोगों का ग्रुप है टूरिस्ट का, उनको वो लेकर जाते हैं ट्रिप्स पे। तो वो जिन होटल्स में ठहरते हैं, जिन रेस्टोरेंट्स में खाना खाते हैं, जहाँ शॉपिंग करते हैं, सब जगह हर एक्सपेंस पे उनका commission thirty to forty percent fifty percent तक होता है। तो वो काफ़ी उनका अर्निंग हाई होता है। बट सभी लोगों के बस का नहीं है वो गाइडिंग का काम, थोड़ा सा ज़्यादा हार्ड वर्किंग है, कई बार लोगों को लगता है कि उसमें रिस्पेक्ट कम है और थोड़ा सा एक अच्छा डिग्निफाइड जॉब नहीं है। बट हाँ, किसी को अगर उससे परेशानी नहीं है, एडवेंचरस लोग हैं, तो उनके लिए वो अपॉर्चुनिटी भी काफ़ी ज़्यादा है टूरिज्म सेक्टर में। उसके अलावा आप बिज़नेस वगैरह के सिनेरियो में अगर कोरियन लोगों के साथ में आप बोल सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं सीखने के बाद में, तो काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटी आती हैं जहाँ पर कोई कोरियन पर्सन हो सकता है आपके साथ में इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में इन्वॉल्व होना चाहे कि इंडियन प्रोडक्ट को कोरिया में बेच सकते हैं, कोरियन प्रोडक्ट्स को इंडिया में बेच सकते हैं। ये और भी कई तरह की सिनेरियो हैं, अपॉर्चुनिटी हैं जो आपको लैंग्वेज आने के बाद में आपके सामने खुलती हैं। तो एक तो वो ऑप्शन है। उसके अलावा जो फ्रीलांसिंग का काम है, जो एक बहुत कॉमन फील्ड है कि लोग सीखने के बाद में कहीं जॉब नहीं करना चाहते, वो खुद से ट्रांसलेशन का काम घर बैठे करना चाहते हैं। तो वो भी काफ़ी कॉमन फील्ड है, काफ़ी काम आता है इंटरनेट से ट्रांसलेशन का। और जो एक एवरेज ठीक ठाक ट्रांसलेशन करते हैं उनको थ्री रुपीज़ पर वर्ड से लेकर फाइव रुपीज़ पर वर्ड तक आ, मिलता है ट्रांसलेशन करने के लिए। तो अगर आपने एक पेज मान लीजिए फाइव हंड्रेड वर्ड्स का ट्रांसलेट किया तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे। तो अगर आपको ठीक ठाक प्रोफाइल आपने बना रखा है इंटरनेट पे हर जगह और आपके थोड़े लिंक्स अच्छे हैं अलग अलग एजेंसी से, ट्रांसलेशन की कंपनी से, तो आपके पास काम आता रहता है। और कोई बड़ी बात नहीं है कि अगर आप तीस हज़ार से लेकर के पचास हज़ार, साठ हज़ार या एक लाख तक आप बैठे बैठे आराम से घर में कमा सकते हैं। हाँ, वो आसान नहीं है, वो वो मुश्किल काम है, क्योंकि उसके लिए आपको लिंक बनाने पड़ेंगे, रिलेशन अच्छा रखना पड़ेगा, सबसे सही समय पे काम को करके देना होगा। बट मैं बता रहा हूँ कि हाँ, वो जनरली वो सिनेरियो है और ऐसे कई लोग हैं जो काम कर रहे हैं फ्रीलांसर के तौर पे। सो वो फील्ड है। तो जनरली लेकिन, लेकिन फोकस फोकस करते हैं हम जो कॉर्पोरेट जॉब वाले सिनेरियो पे, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जाएंगे किसी कंपनी में काम करने के लिए। तो मैक्सिमम जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं उस फील्ड में, वो जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, अमेरिकन कंपनीज़ हैं जो कोरिया में बिजनेस कर रही हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट है, अमेजन है, ओरेकल है, गूगल है, इन कंपनीज़ के यहाँ बिजनेसेस हैं। तो ये क्लाइंट को सपोर्ट करने के लिए, कस्टमर को सपोर्ट करने के लिए इंडियन लोगों को वहाँ हायर करते हैं, जहाँ से आपको फ़ोन से या ईमेल से या चैट से आपको सपोर्ट करना पड़ेगा यहाँ के लोगों को। तो उसके लिए बेसिक Korean लैंग्वेज स्किल आपके पास होनी चाहिए। और उनमें जो मैंने सैलरी पैकेज कहा वो ये कहा कि बहुत बिल्कुल लो लेवल पे, जैसे अमेजन वगैरह में जाएंगे अब तो हो सकता है कि आपको वो चालीस हज़ार का पैकेज दें, अच्छे हैं तो आपको पचास साठ हज़ार सत्तर हज़ार तक का पर मंथ का दें पैकेज, बहुत अच्छे हैं तो आपको एक लाख से ऊपर तक का पैकेज आपको मिलेगा। दैट्स द सिनेरियो. बाकी ग्रोथ जो है उसमें तो आपकी अदर स्किल के हिसाब से डिपेंड करेगा Korean Language की स्किल भी आपकी कितनी अच्छी है और बाकी स्किल्स अपनी कितनी बढ़ा रहे हैं साथ में। तो दैट्स इट. तो अब आ, सवाल है कि उस लेवल तक पहुंचने के लिए कि जॉब मिल सके आपको इस फील्ड में, उसके लिए कितना सीखना पड़ेगा। तो जनरली तो लोग बीए करते हैं कोरियन में तीन साल का, या diploma, advance diploma, PG diploma, ये सब करते हैं दो साल। और जनरली मैं उसकी बात नहीं करूँगा, अभी से दो तीन साल पहले तक में लोग मांगते थे कंपनीज वगैरह की बीए होना चाहिए, ये होना चाहिए कोरियन में। लेकिन अभी के टाइम में कोरियन थोड़ा जो कोरियन गवर्नमेंट है वो TOPIK सर्टिफिकेट होता है, T O P I K, test of proficiency in Korean, उसको काफ़ी प्रमोट कर रहे हैं वो। तो अभी अगर आपके पास TOPIK का पास आपने कर लिया है, टेस्ट सर्टिफिकेट है आपके पास में, तो वो इनफ होगा, उसके बेस पर आपको जॉब मिल सकती है। जाहिर है कि आपके पास में अलग डिग्री तो बीए वगैरह कुछ होना चाहिए, सिंपल आपको हाई स्कूल पर तो कोई नहीं लेगा ट्वेल्थ की डिग्री पर।
एक बीए का तो डिसेंट होना ही चाहिए, उसके अलावा कुछ और भी आपके पास में डिग्री है तो वो भी अच्छा है, बट TOPIK जो सर्टिफिकेट है वो आपको हेल्प करेगा इसमें। तो TOPIK के मामले में लेवल थ्री मैं कहता हूँ कि एक डिसेंट लेवल माना जाता है जॉब के लिए, और लेवल थ्री अगर आपके पास में है तो I am sure कि आपको जॉब लगने में कोई परेशानी इंडिया में नहीं होगी। फोर है तो आपका काफ़ी लेवल अच्छा होगा, आपको सैलरी भी अच्छी मिलेगी, क्योंकि इंडिया में बहुत कम लोग हैं जिनका कि थ्री फोर भी है। जो बी ओ डिप्लोमा वगैरह, एडवांस डिप्लोमा जिन्होंने किया हुआ है, पी जी डिप्लोमा, एम ए वगैरह भी, उनमें से भी बहुत कम परसेंटेज है जिन्होंने TOPIK level three four clear किया हुआ है। तो अगर आपके पास में है वो तो पॉसिबल है। तो अगर मैं अब टाइम कितना लगेगा वो करने में, अगर मैं आप जो कोर्स हमारा जो अभी कोर्स चल रहा है वेबसाइट पे Learn Korean डॉट इन पे सर्टिफिकेट कोर्स जो हम रन कर रहे हैं, मैं अगर उसके हिसाब से बात करूँ कि कितना टाइम उसमें वहाँ तक पहुँचने में लगेगा लोगों को, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो पहला लेवल है लेवल वन, उसमें करने के बाद में हमारी उम्मीद है कि लोग TOPIK लेवल टू टू तक वो क्लियर कर पाएंगे। TOPIK लेवल टू थ्री तक के लिए टू और थ्री के बीच में गैप काफ़ी हाई है, काफ़ी हाई गैप है टू और थ्री के बीच में, तो उसको करने में थोड़ा टाइम लगेगा। जो काफ़ी अच्छे एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स हैं, जो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं घर पे, वो पढ़ते हैं बैठ के, याद करते हैं और थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं खुद से, वो जो एक्सेप्शनल स्टूडेंट है काफ़ी अच्छे, उनके लिए पूरी संभावना है कि वो हमारा दूसरा लेवल क्लियर करने के बाद लेवल टू यानी कि पाँच छः महीने के बाद में वो थ्री क्लियर कर सकते हैं। तो हो सकता है कि उनको छः महीने के बाद ही जॉब मिल जाए, इसकी पूरी संभावना है कि छः महीने के बाद वो इंटरव्यू दें कहीं और उनका हो जाए Korean Language फील्ड में जॉब। जो जनरल स्टूडेंट हैं, जो एवरेज हैं, एक एवरेज मैं उनको कह सकता हूँ कि उनको सात आठ महीने लग सकते हैं, मतलब लेवल तीन तक उनको करना पड़ सकता है हमारे इस कोर्स का, और तब जाकर के वो TOPIK थ्री में उनका हो जाएगा। जो बिल्कुल भी मान लीजिए कि वो है नीचे हैं, जो जिनसे परेशानी जिनको हो रही है, जो टाइम नहीं दे पा रहे, जॉब कर रहे हैं, उनके पास समय नहीं है पढ़ने का उतना, तो भी मैं उम्मीद करता हूँ कि एक साल में हमारा चार लेवल करने के बाद तो उनका हो ही जाएगा तीन। और जो अच्छे स्टूडेंट हैं उनका हमारा चार लेवल क्लियर करने के बाद में उनका TOPIK फोर वगैरह निकल सकता है, फाइव भी निकल सकता है। तो छः महीना, सात महीना या एक साल आप मान के चलिए कि अगर मगर मान लीजिए कि आपने एक साल भी समय दिया, उसके बाद भी अगर आप उस लेवल पे हैं कि आपको आराम से सात लाख आठ लाख का पैकेज मिल रहा है सिर्फ इसके बेस पे, मैं और बात नहीं कर रहा हूँ कि आप अगर आप ऑलरेडी एक अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं या डॉक्टर हैं या आप सीए हैं, तब तो आपका काफ़ी हाई जाएगा सैलरी का लेवल, क्योंकि आप उस फील्ड में एक्सपर्ट के तौर पे ज्वाइन करेंगे, कोरियन आपका एक एडिशनल स्किल होगा। मैं अब जनरल बात कर रहा हूँ जिनको और कोई एडिशनल स्किल नहीं है, सिर्फ कोरियन ही उनकी मेन स्किल है, तो उतना तक आपको मिलेगा। तो वो देखें तो कोई बुरा नहीं है वो इन्वेस्टमेंट, क्योंकि समय का जो एक साल का इन्वेस्टमेंट, क्योंकि लोग पाँच साल हमारे यहाँ पढ़ते हैं, चार साल पाँच साल इंजीनियरिंग करते हैं, बीए में करते हैं, उसके बाद में एवरेज पैकेज जो है आईटी कंपनीज़ का भी वो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार में लेते हैं फ्रेशर्स को कॉलेज से। तो अगर आपको पाँच साल पढ़ने के बाद उतना पैसा लगाने के बाद में पच्चीस तीस हज़ार का मिल रहा है, और यहाँ पर आपको छः महीना एक साल मेहनत करके आप अगर उस लेवल की जॉब आपको मिल पाए तो मुझे लगता है कि वर्थ एफर्ट है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि सबको हंड्रेड परसेंट लोगों को जॉब मिल जाएगी और जॉब की क्या अपॉर्चुनिटी वो मार्केट सिचुएशन पर डिपेंड करता है, बट वो तो हर फील्ड में है, वो तो गारंटी तो आपको कुछ भी आप कर लें कोई भी कोर्स इंडिया में या अमेरिका में, तो गारंटी तो किसी भी की जॉब की नहीं होती है। बट एवरेज मुझे लगता है कि अभी भी लैंग्वेज की फील्ड में बहुत कम लोगों को पता है कि इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं सैलरीज़ की और जॉब्स की। तो डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आपका इंटरेस्ट है लैंग्वेज की फील्ड में, शौक से आप सीखना चाहते हैं तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको लगता है कि कैरियर बनाना है तो डेफिनेटली उसमें आप कर सकते हैं, कैरियर की अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी हैं। सो ऑल द बेस्ट. आपको अलग से कुछ क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट्स में और मैं कोशिश करूँगा आंसर करने की उनको। Thank you.